हम हमारा हक को मांगते हैं, नहीं किसी से भीक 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 विश्व विध्याले में जहां पर आरेस के जो स्टुडेंट्स है वो अभी भी धंडे पर बैठे हुए आज सात्वा दिन हो चुका है गांदिवादी योजना को लागू करते हुए अपना अंचन जारी रखते हुए और आज 10 जने आमरेन अंचन पर बैठे हुए या पर ल शिवानी है मैं मेरनम आप आमरेन अंचन पर बैठे हुए आपकी मांग है क्या है मैं मांग तो पिछले एक महिने से चल रही है कि हमें आरेस मेंस के लिए जो टाइम पूरा नहीं दिया गया है क्योंकि हमारा जो सलेबस है वो इन्होंने नोटिफिकेशन के साथ नहीं दिय हम आरेस के लिए तीन मंदोर मांग कर रहे हैं कितते दिन हो गए आमरेन अंचन पर बैठे हम गांधिवादी योजनाओं को पालन कर रहे हैं लेकिन उसके बाब जूद राजिस्तान सरकार कोई सुद नहीं ले रही प्रशासन कोई सुद नहीं ले रहा आप क्या काएंगे अब आगी किया रणनीती और रहेंगी जब तक की सरकार ये डिसीजन नहीं देगी आरपियसी की हमारा बेपर प्रपोस्ट पॉर्ट होगा अब आपका नाम दिक्षा आप यहां भी आज आप भी आमरन अंचल पर बैठी हुए अब क्या कहेंगी मैं ये कह रहे हूँ कि सरकार अमारी मांग को सुने हमें दो या तीन मेने का टाइम ज़्यादा नहीं मांग रहे हैं हमारी कर से तब्यत खराब हो रही है लेकिन अभी तक कोई भी नहीं है हमारी लड़किया हम लोग यहां पर रात को रुक रहे हैं इनिसेटी में यह सब अगर हमारी जिंदिगी में कुछ खिलवाड होगा तो इसकी जिमेदार सरकार होगी एक हाई कोड ने यह कहा था कि नोट आज आप आमरे लंचन पर ऐसी स्थिती बन गई है कि आज आप सभी आमरे लंचन पर बैटी होएं तो आप क्या कहींगी मैं तो यह कहूंगी कि सरकार को हमारी मांगे जल्दी से जल्दी सुननी चाहिए हम प्रेशान हो रहे हैं पिछले एक मैने सब हमें यह कहते हैं हम सरकार से बात करेंगे हमें सीम सर से बहुत उमीद है अब भी भी बहुत उमीद है कि हमारी बात जरूर सुनेंगे सर हम लड़कियों को इतना ही टाइम मिलता है तो आप इतना संगर्ष कर रहे हैं आपकी पढ़ाई किस तरीके से हम सब कर चक काड़ रहे हैं हाज जोड रहे हैं गवर्मेंट के आगे लेकिन हमारी कोई बात नहीं अगर हमारी साथ कोई भी दिक्कत होगी तो सरकार जिम्यदार होगी अब हमारी शात्ति को आप देखे एक बार कीजिए आज यहालात बन गए हैं राज्य के अंदर किस अभियरतियों को चात्रों को अपनी मांग मनवाने के लिए धर्णे पर बैठना पड़ रहा है अंचन पर बैठना पड़ रहा है उसके बाब वजू सरकार की तरफ से कोई प्रतिक्रिया सामने नहीं आती है आज हम लोग 10 लोग बैठें जिसमें से 4 लड़कियां और 6 लड़कियां अंसन पर बैठें लेकिन अभी तक हमारे पास कोई भी नहीं आया है एक बार भी जानकारी लेने की क्या हुआ है बच्चे क्यों बैठें इनकी मांगे इनके हमारी मांग यही ऐसी 2-3 मेने टाइम द की आपके मैटर के अंदर भी कोई विपक्ष, कोई प्रशासन या बड़ा आत्मी आके आपको कोई साब्यन्त्रा आपकी सामने प्रस्तूत किया है कांग्नस और बीजेपी का हमें कोई लेना-देना नहीं हैं हमें हमारी मांग है, हम स्टूडेंट है, हम मैंनत मजदूरी करते हैं हमारे घरवाले, हमें और किसी राजनीती चचर में हमें नहीं पढ़ना बिलकुल है, ना हम राजनीती चचर को जानते हैं, ना हमें कोई लेना जना है, हमें सिर्फ असोक सर से बिंती है, कि वो हमारी से ना जोड़ा जाए हमारा politics से कोई relation नहीं है politics के लिए सारी उमर पड़ी है हम कर लेंगे जब करनी होगी यह हमारे पढ़ाई के तीन-चार साल है जो हमें घरवालों ने दिये है next chance girls को तो यह भी नहीं पता second chance भी मिलना है या नहीं इसलिए हमारी गुजारिश अपनी समय द वाजी तरीके से करनी थी वह हमने कर ली है लेकिन सरकार की तरफ से हमें कोई सकारात्मक reply नहीं मिल पाया है तो अब हमारे पास हमें मजबूर होगा हम मजबूर हो चुके हैं क्योंकि admit card कल इनों ने जारी कर दिया हमारे पास और कोई रस्ता नहीं है हम आमरन अंस्तर बैठ है और जब तक हमारी मांगें फुरी नहीं की जाएगी तब तक इस कारवा बढ़ता ही जाएगा तरह सरकार आपके मांग सुनेगी इनकी पूरी प्रिप्रे सिंबूर है और वो यहां बैठे हैं क्योंकि उनको पुरी का सामने नहीं आईगी आपको लगता है कोई प्रतिक्रियां सामने आईगी बिल्कुल आएगी आमरन अंचन की प्रतिक्रिया भी आयाईगी और पहले भी प्रतिक्रिया आई लेकिन हमें किस तरीकी का प्रशासन और किस तरीकी की सरकार अभी जो बनी हुई है जो प्रतिक्रिया दे रही है कि अपनी मांगों को मनवाने के लिए शांती पूर्वक तरीके से कोई मांग नहीं मानी जाती अंचन पर बैठना पड़ रहा है क्या माहौल अभी बना हुआ है इसमें सबसे बड़ी गलती में हम RPSC की खुद की है RPSC ने जो सलेबस अमेंडमेंट किया है वो इतना क्विक टाइम में किया है और उसके बाद इतना कम टाइम हमें दिया और वो अपनी गलतियों को छुपाने के चकर में हो हमारे उपर ये बोज डाल रही है अब हमें सब इ हमें सब्सक्राइब माम पड़ा परामपरा है कि हमेशी नोटिफिकिशन और प्रिलम्स के बाद प्रिलम्स के बाद हम इसलाबस नया चेंजिस लाए है बधला बढ़ा बडलाव लाया है। कि हम नहीं कवर कर सकते तीन मेन में इसलिए हमारी बस एक छोटी सी गुजारिश है कि हमें दो से तीन मेने का टाइम और दिया जाए ताकि नियायों सब के साथ और हम प्रिपरेशन कर पाएं और अच्छे से परिक्षा दें क्या स्लेबस की प्रॉब्लम है क्या सिर्फ अपने इसको पॉस्पॉन करवाने की मांग है क्या एक्चुल प्रॉब्लम है जिस कारण आप इतना तीन मेने का वक्त मांग रहे हैं मैडम सिलाबस में बहुत साइन्स का अगर स्टाटिक पार्ट कवर करने हम जाए तो दो मेने का टाइम लगता है और यहां उन्होंने फिप्टी परसेंट की राउंड से लबस बदला है तो माम वो इंपोसिबल है तीन मेने में कवर करना जी तो यही बस और इसे लिए सारे अंडर प्रिपेर्ड है क इसे की भी प्रिप्रिशन नहीं है और यहां काफी इंटलिजेंट लोग बैठे हुए जिन्होंने अल्रडी बहुत सार एक्जाम्स निकाले हुए है जिन्होंने प्रिलिम्स में ही 136, 120 अबाव मांक्स लाए हुए गंभीर विध्यारती यहां बैठे हुए